आज मिठे बाबा के 11 सितंबर 2021 के महावाक्य है मिठे बच्चे सत्य बाप सचखंड़ स्थापन करने आते हैं सच बाप सत्य बाप सचखंड़ स्थापन करते हैं तुम बाप के पास आये हो नर्षे नारायन बनने की सची सची नौलेज सुनने आज का प्रश्न है तुम बच्चों को अपने ग्रहस्त वहार में बहुत बहुत संभल कर चलना हैं क्यों? उत्तर है क्योंकि तुम्हारी गत मत सबसे न्यारी है तुम्हारा गुप्त ग्यान है इसलिए विशाल बुद्धी बन सबसे तोड निभाना है अंधर में समझना है हम सब भाई भाई वा भाई बेहन है बाकी ऐसे नहीं श्त्री अपने पती को कहे तुम मेरे भाई हो इससे सुनने वाले कहें कि इनको क्या हो गया है? युक्ति से चलना है अंधर समझ नहीं, आत्मा भाई भाई है लेकिन किसके सामने नहीं कह सकते हैं या साइशू को हम माताजी वेहन जी नहीं कह सकते हैं वो उसको मा जी कहेंगे न क्यूंकि दुनिया वाली भ्याये तो उनके साथ चलना है युक्ति से चलना है ओम शान्ती, रोहानी बाबेड बच्चों को समझाते हैं, रोहानी अक्षर न कहे, शिर्फ बाप कहे तो भी understood है यह रोहानी बाप है, बाबेड बच्चों को समझाते हैं, सब अपने को भाई भाई तो कहते ही है तो बाप बेड़ बच्चों को समझाते हैं सबको तो नहीं समझाते होंगे गिता में भी लिखा हुआ है भगवान वाच किसके प्रती? भगवान के सब बच्चे हैं वह भगवान बाप है तो भगवान के बच्चे सब ब्रदर्स हैं भगवान नहीं समझाया होंगा, राजूख सिखाया होंगा, अभी तुम्हारी बुद्धी का ताला खुला हुआ है, तुम्हारे सिवाय ऐसे ख्यालात और कोई के चल न सके, जिन जिन को संदेश मिलता जाएगा, वर स्कूल में आते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, समझें प्रदर्शनी तो देखी, अब आकर के जादा सुने, सेंटर पर जाएंगे, जादा सुने, पहले-पहले मुख्य बाते ज्यान सागर पतित पावन, गीता ज्यान दाता शुव भगवान वाज, उनको यह पता पड़े कि इन्हों को सिकलाने वाला, समझाने वाला कौन है, व वह सुप्रिम सोल, ज्यान सागर, निराकार है, वह है टृत, वह सत्ते ही बताएंगे, फिर उसमें कोई प्रशन पूठी नहीं सकता है, तुमने सब छोड़ दिया, टृत के उपर, सत्यम्षयों, सुंदरम्षयों बाबा के उपर हमने सब कुछ छोड़ दिया है, तो पहले पहले तो इस पर समझाना है, हमको परम्पिता परमात्मा ब्रह्मा द्वारा राजयोग सिखाते, यह राजाईपद है, जिसको निश्य हो जाएगा, जो सभी का बाप है, वह पार्रों की उपापबेड समझाते हैं, वही सबसे बड़ी आथोरटी है, तो दुसरा कोई प्र के लखेड़, हमके लखेड़, हमके जाता है, प्जिक्यायोग सिखाते हैं, यह सबसे देल है, यह बाप है, यह दुद।